अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम शुरू करने जा रहे हैं यूनिट नंबर वन का टॉपिक टू का अगला टॉपिक जो कि है principle number three and that is artistic sensitivity. इसके कंटेंट मैंने वहीं से लिए हैं जो आर्टिकल मैं आपसे पहले डिस्कस कर चुकी हूँ, जिसका रेफरेंस नीचे मौजूद है। सो Artistic Sensitivity होती क्या है किसी भी किताब में? बच्चों की किताबें, बिलखसूस उन बच्चों की किताबें जो छः साल से छोटे हैं, उनमें विजुअल ज़्यादा होती हैं और टेक्स्ट कम होता है। सो, उन विजुअल्स को कैसे प्रेजेंट किया जाता है, उस विजुअल को प्रेजेंट करने के लिए Artistic Sensitivity का होना बहुत ज़रूरी है। आर्टिस्टिक तो हमें वर्ड समझ आता है कि वो आर्ट से रिलेटेड है, कि वो एस्थेटिक हो, वो खूबसूरत हो, वो अप्रोप्रिएट हो, वो बैलेंस हो, एलिमेंट्स ऑफ डिज़ाइन उसमें मौजूद हों, प्रिंसिपल्स ऑफ डिज़ाइन उसमें मौजूद हों। लेकिन what is the meaning of sensitivity, इसको हम यहाँ अभी देखते हैं। सो Artistic Sensitivity के लिए बहुत ही ज़रूरी है कि आर्टिस्ट खुद इमेजिनेटिव हो, वो क्रिएटिव हो और उसके अंदर अपनी एस्थेटिक जो सेंसिटिविटी है वो मौजूद हो, और वो ज़िंदगी के बारे में, इंसानों के बारे में, नेचर के बारे में एक सेंसिटिव विजन रखता हो, एक सेंसिटिव सेंस रखता हो। और क्यों? क्योंकि उसने यही सेंस बच्चों में कन्वे करनी है, बच्चों में पास ऑन करनी है। सो, वो जो चीज़ें भी आर्ट में रिप्रेजेंट कर रहा है वो उसके बारे में एक sensitive vision, sensitive idea, sensitive ideology और थॉट खुद रखता होगा, तो ही वो उसको उस तरीके से ड्रॉ कर सकेगा जो कि बच्चों की नेचर से मैच करेंगी, और वो उस सेंसिटिविटी को सामने रखते हुए एक रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ बच्चों की किताबों में विजुअल्स को ड्रॉ कर सकेगा। So what we have over here कि Artistic Sensitivity है reflection of sensibility in matter concerning nature, humans and life work with an aesthetic sense. कि आप एक सेंसिटिविटी के साथ जो भी टॉपिक्स हैं आप उसको देखें और आप देखें कि जो आप ड्रॉ कर रहे हैं और जो आप विजुअल क्रिएट कर रहे हैं वो बच्चों के मुताबिक हैं, वो इतने सेंसिटिव हैं कि बच्चे जो हैं वो उसको समझ सकें और उसको एंजॉय कर सकें और उनके इंटरेस्ट को ट्रिगर करें, और उसमें कोई ऐसी चीज़ तो नहीं है जो बच्चों को खौफजदा कर दे या वो उनके एज के अप्रोप्रिएट ना हो और जो लाइफ या ह्यूमन बींग्स या नेचर के बारे में कुछ नेगेटिव एस्पेक्ट रखते हैं। The primary purpose of children book is to create a sensitive human being. So basic मकसद हमारा लिटरेचर को इंट्रोड्यूस करने का जो बहुत से मकासद हैं उनमें से एक अहम मकसद है कि हम बच्चों को एक सेंसिटिव इंसान बनाना चाहते हैं। हम उन्हें इन चीज़ों से इंट्रोड्यूस कराते हैं जो इसमें वो मोहब्बत करना सीखते हैं नेचर से, वो मोहब्बत करना सीखते हैं इंसानों से, और वो मोहब्बत करना सीखते हैं बाकी तमाम लोगों से।
और वो एक सेंसिटिविटी के साथ, केयर, लव और अफेक्शन के साथ नेचर को समझने की कोशिश करते हैं, ज़िंदगी को समझने की कोशिश करते हैं। तो यही चीज़ आर्टिस्ट जो है वो अपने कलर्स में, अपनी पैलेट में, अपने विजन में लेकर आता है। तो चाइल्ड की सेंसिटिविटी को जो रीडर है कैसे आर्टिस्ट ट्रिगर कर सकता है? It must be reinforced toward good, beauty, honesty, और ये बहुत ही अहम चीज़ें हैं। हमें कोई ऐसे कैरेक्टर विजुअलाइज नहीं करवाने या हमने ऐसी कोई कैरेक्टर टेक्स्ट में नहीं देने जिसमें ऑनेस्टी ना हो और गुडनेस ना हो और वो हीरो हो। और आर्टिस्ट जो है, चाहे वो राइटर के तौर पे है, चाहे आर्टिस्ट जो है वो एक पेंटर के तौर पे है, वो दोनों आर्टिस्ट का इस चीज़ों के बारे में सेंसिटिव होना बहुत ही ज़रूरी है। सो एक्चुअली हम करते क्या है, artist should help children exist in a imaginary adventure के अंदर। उसकी एक फिक्शनल दुनिया होती है और उसमें रंग भरे हुए होते हैं, उसमें ड्राइंग्स होती हैं, उसमें कलर्स होते हैं, और वो एक एस्थेटिक टेस्ट जो होता है through all of this thing बच्चे के अंदर डेवलप करता है। वो ये बताता है कि अच्छा और बुरा क्या है, वो ये बताता है कि अगली क्या है और ब्यूटीफुल क्या है, वो ये बताता है अपने वर्ड्स में और अपनी पेंटिंग्स में कि राइट क्या है, रॉन्ग क्या है। और ये तमाम चीज़ें बच्चों की ना सिर्फ साइट, हियरिंग और टचिंग डेवलप कर रही होती हैं, ये उनकी सोल, उनकी थिंकिंग डेवलप कर रही होती हैं, उनके आइडियाज़, लाइक्स और डिसलाइक्स डेवलप कर रही होती हैं। So that is a most important thing that artist need to see. Either the artist is a writer or the artist is a painter. Then illustration text should be able to leave the artistic impression. और इसका मकसद क्या होता है? इसका मकसद ये होता है कि हम बच्चों को ब्यूटी से इंट्रोड्यूस करवाते हैं। ब्यूटी चाहे विजुअल्स की हो, ब्यूटी चाहे अल्फाज की हो, ब्यूटी चाहे माँ बोली ज़बान की हो या किसी भी ज़बान की हो जिसमें आप बच्चे को पढ़ा रहे हैं या बच्चे के साथ कहानियों को डिस्कस कर रहे हैं या बच्चा खुद पढ़ रहा है, उस तमाम की एस्थेटिक्स, उसकी सेंसिटिबिलिटी बच्चों के अंदर मौजूद होनी चाहिए। Thank you so much.